2019 सेमीफाइनल में एक रन 2021 पाकिस्तान से मिली 10 विकेट हार में तीन रन और 2022 T twenty world cup semifinal England के खिलाफ पाँच रन। जी हाँ, ये कुछ वो पारी थी जिसके बाद सवाल उठने लगे थे कि KL Rahul को बाहर करो, KL Rahul टीम में क्या कर रहे हैं। और सिर्फ फैंस नहीं, एक नाम आपने सुना होगा Venkatesh prasad का। Venkatesh prasad इंडिया के पेस बॉलर रहे एक टाइम पर, और उनको मानो फरवरी के महीने में, इसी साल फरवरी के महीने में मानो ऐसा हो गया था जैसे वो KL Rahul को कुछ खास नापसंद करते हैं। और ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर आप जाकर के उनके ट्विटर पर चेक करेंगे, खास करके 11 के बाद, 11 फरवरी के बाद के कुछ ट्वीट्स, तो आपको लगातार ऐसे ट्वीट्स दिखेंगे जहां पर आपको ये दिखेगा कि वो चाह रहे हैं कि आप KL Rahul को बाहर कर दो। वो एक एक पुरानी पुरानी उनकी पारी, उन पर सवाल, उनके टीम में होने पर सवाल, और लगातार ऐसी ढेरों बातें कर रहे थे जिससे फैंस इन्फ्लुएंस होकर के उन पर सवाल और उनसे भी सवाल कर रहे थे। उसके बाद एक टाइम आता है, उसके बाद धीरे-धीरे पारी आगे बढ़ती है, धीरे-धीरे दिन आगे बढ़ते हैं। पहले ऑस्ट्रेलिया का मैच आता है, वहां भी वो बुरा परफॉर्म करते हैं। फिर बात आती है आईपीएल पर। आईपीएल में आपको बैंगलोर के खिलाफ इकाना स्टेडियम में, लखनऊ अपने घर में आईपीएल में मैच हो रहा था और बैंगलोर के खिलाफ रन, मतलब बॉल के पीछे भागते हुए जब दो दो बैट्समैन रन ले रहे थे तो बॉल के पीछे भागते हैं KL Rahul, और वहां पर उनकी थाई में कुछ खिंचाव होता है और वो खिंचाव इतना ज्यादा होता है कि वो इंजर्ड हो जाते हैं। और दो तीन दिन बाद जब रिपोर्ट्स आती है तो पता चलता है कि KL Rahul अगले तीन चार महीने आपको नहीं दिखेंगे। अब KL Rahul का इस तरह से बाहर होना बहुत लोगों के लिए था कि हाँ भाई राहत की सांस आ गई, क्योंकि ये खिलाड़ी वैसे ही परफॉर्म नहीं कर रहा था, आईपीएल में भी कुछ खास किया नहीं था, तो इसके जाने का कोई नुकसान नहीं है। ना ही उनकी टीम जो लखनऊ सुपर जायंट्स उनकी टीम है, ना ही उनकी टीम के कोई भी खिलाड़ी या कोई भी फैंस, खिलाड़ी के बारे में नहीं कह सकते बिकॉज अंदर क्या चल रहा है आप नहीं बता सकते हैं, लेकिन फैंस और ट्विटर पर यह बात नहीं हो रही थी, ये बात हो रही थी कि चलो ठीक है गया, कोई बात नहीं, वैसे ये फॉर्म में नहीं था। उसके बाद आने वाला था एशिया कप और फिर आने वाला था world cup. लेकिन एशिया कप में जब आती है प्लेइंग 11 और उसका जब प्लेइंग 15 दिखाती है, उसमें KL Rahul का नाम 15 में दिखता है बट 11 में कहीं पर नहीं दिखता है। लेकिन जब पाकिस्तान के खिलाफ मैच होता है तो उसमें टॉस के वक्त आकर के rohit sharma बताते हैं कि श्रेयस अय्यर को पीठ में खिंचाव हो गया है और उस खिंचाव के कारण टीम से वो बाहर हो गए हैं और उनकी जगह पर कौन खेल रहा है, KL Rahul. कुछ दिन बाद ये बात पता चली कि KL Rahul को खुद भी नहीं पता था कि उस मैच में वो खेलेंगे और उस टाइम पर वो किट बैग लेकर भी नहीं आए थे। जी हाँ, उनका किट बैग भी स्टेडियम में नहीं था, वो होटल रूम में रखा था। तो जैसे ही आपको श्रेयस अय्यर को खिंचाव होता है, KL Rahul किसी को भेजते हैं, होटल जाते हैं, होटल जाकर के वो इंसान उनका किट बैग लेकर आता है, फिर वो तैयार होते हैं और उसके बाद वहां मैच खेलने उतरते हैं और उस मैच में शतक लगाते हैं।
यहां से KL Rahul की वापसी होती है। KL Rahul जब वापस आते हैं, वापस आने के बाद उस मैच में शतक और पूरे एशिया कप में लाजवाब परफॉर्मेंस, और उसके बाद world cup में जब इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का पहला मैच होता है, इंडिया ऑस्ट्रेलिया 199 पर आउट हो जाती है, इंडिया के शुरू की तीन विकेट केवल दो रन पर गिर जाती है और फिर KL Rahul वहां पर खड़े रहते हैं। KL Rahul 97 run, almost century आ जाएगी ऐसा लगने लगा था एक टाइम पर, लेकिन लास्ट में वो फोर के लिए अटेम्प्ट करते हैं, बट इतनी अच्छी टाइम होती है बॉल की वो सिक्स चली जाती है और 97 पर वो मैच जीत चुके होते हैं और अपनी सेंचुरी नहीं ला पाते हैं। लेकिन वो एशिया कप की पारी जहां पाकिस्तान के खिलाफ उनकी सेंचुरी आई थी और वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच जहां पर 97 पर वो आ गए थे, वो दो पारी ऐसी थी जहां से ये पता चल गया कि KL Rahul वापस आ चुके हैं। और उसके बाद पूरे के पूरे world cup में KL Rahul लाजवाब फॉर्म में दिखे, चाहे आप विकेट के पीछे की बात करें या विकेट के आगे बल्लेबाजी करते हुए की। इस बंदे ने यह बता दिया कि अगर चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर है तो पांचवें नंबर पर मैं हूं। और मिडिल ऑर्डर इतना स्ट्रांग हो गया इंडिया का कि दोनों और तीनों जो भी दो तीन प्लेयर वहां पर लगातार परफॉर्म कर रहे हैं, जो 2003 की बात थी जहां पर राहुल द्रविड़ आया करते थे, वो राहुल द्रविड़ और ये KL Rahul, दोनों राहुल ने जिम्मेदारी को बखूबी निभाया है और एक बार फिर इंडिया world cup के फाइनल में पहुंच चुकी है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया आमने सामने भिड़ेंगे और राहुल के पास पूरा पूरा मौका है, जैसे राहुल द्रविड़ ने करा था कुछ वैसा ही दोहराने का, लेकिन इस बार कप हमें चाहिए। तो देखते हैं कि राहुल इस बार फाइनल में क्या करते हैं, जिस तरह से उन्होंने कमबैक किया, क्या वही कमबैक स्टोरी हमें फाइनल में भी देखने को मिलेगी नहीं। आपको क्या लगता है, आपकी कितनी उम्मीद है KL Rahul से, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।